नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। महिला स्वयं सहायता समूहों को पंद्रह हजार ड्रोन मिलेंगे, खेती के लिए किराए पर देगी। बदलाव, प्रस्तावित साक्ष्य संहिता में होगा ये प्रावधान। राष्ट्रपति और कैबिनेट में हुए संवाद को कोर्ट में नहीं मंगाया जा सकेगा। हिंदुजा ग्रुप की कंपनी पर आयकर विभाग का सर्वे। तेलंगाना में वोटिंग आज शाम को एग्जिट पोल। दिल्ली के सीएस का सेवा विस्तार शीर्ष कोर्ट में मंजूर। वीरा मध्य प्रदेश की नई मुख्य सचिव होगी, बेंस को आज दी जाएगी विदाई। श्रीनगर में धार्मिक अपमान वाले पोस्ट पर एनआईटी के छात्र पर केस दर्ज। सुप्रीम कोर्ट का सवाल, केरल के राज्यपाल बिलों पर दो साल से चुप क्यों थे? मणिपुर के सबसे पुराने प्रतिबंधित संगठन यूएनएलएफ ने शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए। पाकिस्तान के पूर्व पीएम शरीफ को बड़ी राहत, भ्रष्टाचार के दो केस में बरी। गुजरात के सूरत में केमिकल फैक्ट्री में विस्फोट के बाद आग, चौबीस श्रमिक घायल। जापान के फुकुशिमा के पास अमेरिकी सेना का विमान क्रैश, सवार आठ लोग लापता। नेपाल में पहली समलैंगिक शादी रजिस्टर, ऐसा करने वाला दक्षिण एशिया का पहला देश। अमेरिका में फास्ट ट्रैक रिन्यू होंगे बीस हजार H one B visa. Kashmir में डल झील का रूप निखरा, अगले दो दिन बारिश और बर्फबारी के आसार। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का ऐलान, सीएए लागू होकर ही रहेगा, केंद्र सरकार को कोई नहीं रोक सकता। मुजफ्फरनगर थप्पड़ कांड, पीड़ित छात्र शहर के नामी स्कूल में पढ़ेगा, उसे रोज दो सौ रुपये दिए जाएंगे। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।